संगम नगरी में गाय के गोबर से दिया और गणेश लक्ष्मी की मूर्ति तैयार की जा रही है। Deepawali के पर्व को लेकर बहरिया ब्लॉक में प्रेम गौशाला में और विश्व हिंदू परिषद गौ रक्षा विभाग के द्वारा ये मूर्ति और प्रतिमा तैयार कराई जा रही है। बहरिया ब्लॉक की स्वयं सेवा संस्थान की महिलाएं सुबह दस बजे से लेकर शाम को चार बजे तक गाय के गोबर से Diwali और मूर्ति तैयार कर रही हैं। यह दीपक देश के प्रमुख धाम धार्मिक स्थल और Ayodhya में होने वाले दीपोत्सव के लिए तैयार किए जा रहे हैं। Deepawali में Deepawali से पहले पहले ये गाय के गोबर से बने दीपक और गणेश लक्ष्मी की प्रतिमा सभी धार्मिक स्थानों में भेजे जाएंगे, लेकिन सबसे अधिक ये Ayodhya में होने वाले दीपोत्सव के लिए तैयार किया जा रहा है। महिलाएं बड़े ही श्रद्धा भाव से ये दिए तैयार कर रही हैं और इसकी पूरी तैयारी के लिए इसकी पूरी देखरेख में प्रेम गौशाला और विश्व हिंदू परिषद गौरक्षा विभाग द्वारा इसका निगरानी किया जा रहा है। इसके साथ साथ इसका मुख्य उद्देश्य यह भी है कि जो गांव की महिलाएं हैं, जो जो स्वयं सेवक संस्थान से जुड़ी हुई महिलाएं हैं, ये ऐसे कार्यक्रमों या ऐसे इस तरह के आयोजनों से जुड़ें जिससे उनको रोज़गार मिले और अपने घर के काम काज से फुर्सत होने के बाद ये ऐसे कामों में करें जिससे उनका कुछ रोज़गार भी चलता रहे और उनको आर्थिक सहायता भी मिलती रही। गणेश और लक्ष्मी की मूर्ति में और दीपों में गोबर और संगम की मिट्टी और लकड़ी का बुरादा मिलाया जा गया है, जिससे पूरे मिश्रण से ये पूरी सारी मूर्तियां तैयार किया जा रही हैं। इसके साथ साथ इनके जो रंग का इस्तेमाल हो उसमें चंदन रोली रोली का भी इस्तेमाल किया गया है। साथ ही इसको सुगंधित बनाने के लिए गुलाब की पंखुड़ियों की का भी मिश्रण इसमें मिलाया गया जिससे ये सुगंधित रहे। और इसके साथ साथ एक धार्मिक मान्यता भी है कि गाय के गोबर की लोग पूजा में इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए ये सारी चीज़ें तैयार की जा रही हैं।
इस वर्ष Ayodhya में दीपोत्सव का पर्व बहुत ही खास होगा, जिसकी तैयारियां Ayodhya में बड़े जोरों शोरों से चल रही हैं। Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री के नेतृत्व में ये पूरी तैयारियां चल रही हैं, लेकिन इस वर्ष संगम नगरी से भी इसका Ayodhya के दीपोत्सव का जुड़ाव होने वाला है, क्योंकि यहाँ की जो स्वयं सेवक महिलाएं हैं वो गाय के गोबर से बने दिए तैयार कर रहे हैं। इसके साथ साथ गणेश लक्ष्मी की मूर्तियां भी बना रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को बनाने का क्या मुख्य कारण है, आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए विश्व हिंदू परिषद के प्रांत मंत्री गौ रक्षा विभाग के लाल मणि तिवारी जी हैं। हम इनसे बातचीत करते हैं कि कितने भारी संख्या में ये Diwali तैयार हो रहे हैं और मूर्ति तैयार हो रहे हैं और कितना तैयार होगा और कहाँ कहाँ जाएगा। क्या
Deepawali तो Deepawali का पर्व बहुत दिल से मनाया जाता है।
लेकिन इस वर्ष विश्व हिंदू परिषद के द्वारा दीपावली के अवसर पर गणेश और लक्ष्मी जिनकी पूजा हम सब लोग करते हैं, जो दीपक हम जलाते हैं, वो हम गौशालाओं के माध्यम से गाय के गोबर से तैयार करा रहे हैं। हिंदू समाज की मान्यता है कि गौ माता के शरीर में तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास होता है, गाय के गोबर में साक्षात लक्ष्मी का वास होता है। तो इसलिए विश्व हिंदू परिषद गोरक्षा विभाग के द्वारा हमारे यहाँ श्री प्रेम गौशाला नरी में है, वहां पर स्वयं समूह सहायता की जो महिलाएं हैं, स्वयं सहायता समूह की, उनको कई टीमें हमने लगा करके गणेश लक्ष्मी और दीपावली गाय के गोबर से बनवाना प्रारंभ कर दिया है। अब जो प्लास्टर ऑफ पेरिस से गणेश लक्ष्मी बनती थी, एक वर्ष जब हम पूजन करते हैं तो दूसरे वर्ष हम नई मूर्ति रखते हैं और उस मूर्ति को गंगा जी में विसर्जित करते हैं। तो जो प्लास्टर ऑफ पेरिस और उसमें अन्य जो केमिकल डाल करके मूर्तियां तैयार होती हैं, उससे गंगा जी में रहने वाले जीव जंतु भी मरते थे, साथ ही साथ प्रदूषण भी होता था। और जो मूर्ति हम गौशाला के माध्यम से तैयार कर रहे हैं वो गंगा जी में प्रवाहित करने के पश्चात ही वो पानी में घुल जाएगी। और गाय का गोबर तो वैसे ही एंटीबायोटिक होता है, वो किसी भी प्रकार के प्रदूषण को प्रदूषण की क्षति नहीं पहुंचाएगी। तो इस उद्देश्य से हम सब लोगों ने दीपावली को भव्य और दिव्य बनाने के लिए, गौ माता के प्रति हिंदू समाज की आस्था जागृत करने के लिए, स्वयं समूह सहायता की महिलाओं को रोजगार देने के लिए कई उद्देश्य को लेकर के हमने ये कार्य प्रारंभ किया है। निश्चित ही मुझे विश्वास है कि अगर इस वर्ष हमारे इस कार्यक्रम में ये हमारा कार्यक्रम सफल रहा तो आगामी वर्ष में हम प्रदेश के ही नहीं देश के कई गौशालाओं में गणेश लक्ष्मी की मूर्ति व दीप बनवाने का कार्य प्रारंभ करेंगे। और अभी तो हम उतनी मात्रा में नहीं उपलब्ध करा पाएंगे इस वर्ष, क्योंकि हमारा ये प्रथम प्रयास है, लेकिन अगर हमारा ये प्रथम प्रयास सफल रहा तो अगले वर्ष की दीपावली में हम घर घर दीपावली के पूजन के अवसर पर गाय के गोबर से बने गणेश और लक्ष्मी व दीपक पहुंचाने का कार्य करेंगे।
अच्छा, देश में कहाँ कहाँ इस बार आप दिया भेजेंगे?
देश में वैसे तो जो लोग पेपरों में चूंकि ये समाचार आ चुका है तो हमारे पास काशी, मथुरा और अयोध्या सहित देश के अन्य भागों से फोन आ रहे हैं। कई काफी लोग कह रहे हैं भैया हमको इतनी मात्रा में दे दीजिए, इतनी मात्रा में दे दीजिए, लेकिन हम अभी जितनी मात्रा में डिमांड है गणेश लक्ष्मी की और दीपक की, गौ माता के गोबर से जो तैयार हो रहा है, उतनी जितनी डिमांड है, डिमांड के अनुसार हम तैयारी नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए हम प्रयास करेंगे कि जितना हमारे पास तैयार होगा अयोध्या के प्रमुख मंदिरों में, काशी के प्रमुख मंदिरों में, मथुरा के प्रमुख मंदिरों में और देश के प्रमुख मंदिरों सहित देश के प्रमुख विद्वत जनों के घरों में जो भी जहां तक की हमारी मूर्तियां पहुंच पाएंगी, पहुंचाने का प्रयास करेंगे। मेरा नाम लालमणि तिवारी है, मैं प्रांत मंत्री हूं, विश्व हिंदू परिषद गौरक्षा आयाम काशी प्रांत।